सनेड़ो सनेड़ो। अरे यार क्या हुआ भाई? मोटा भाई मार्च आ गया, बारह लाख की सैलरी है, एटीसी एटीडी सारे इन्वेस्टमेंट्स कर दिए, लेकिन बहुत ज्यादा Tax आ रहा है। अरे कोई बात नहीं। कोई बात नहीं, आप इतने रिलैक्स कैसे हो? आपकी तो पंद्रह लाख की सैलरी, आपका तो मेरे से भी ज्यादा Tax आएगा। अरे नो नो, इस बार भी मैंने जीरो Tax ही भरा है। जीरो Tax वो कैसे? देखो मेरी पंद्रह लाख की सैलरी है, उसमें से सबसे पहले पचास हजार का स्टैंडर्ड डिडक्शन निकाल दो, उसके बाद वो डेढ़ लाख का इंश्योरेंस ई एल एस एस वाला एटीसी वाला निकाल दो, उसके बाद पच्चीस हजार का मेरा हेल्थ इंश्योरेंस है, पचास हजार का मेरे पेरेंट्स का हेल्थ इंश्योरेंस में भरता हूँ, और पांच हजार का मेडिकल चेकअप, उसका एटीडी का टोटल अस्सी हजार निकाल दो, उसके बाद दो लाख का मेरा हाउस रेंट अलाउंस भी है वो भी निकाल दो। ओके। के बाद मेरा दो लाख का होम लोन का इंटरेस्ट उसे निकालो, फिर पचास हजार का एनपीएस एटीसीसीडी वन वाला, उसके बाद मेरा जो एम्प्लॉयर है वो भी मेरे एनपीएस में पैसे डालता है उसका पचास हजार निकाल दो एटीसीसीडी टू का, उसके बाद डेढ़ लाख की मेरे बेटे की एजुकेशन लोन ली थी उसको निकाल दो, उसके बाद चालीस हजार का लीव ट्रैवल अलाउंस, फिर दस हजार का सेविंग अकाउंट का इंटरेस्ट वो भी डिडक्ट होगा, एंड लास्ट में चौबीस हजार का मेरा सोडेक्सो कार्ड जो रिचार्ज होता है जो कंपनी पैसे डालते है उसको निकाल दो। तो लास्ट में बचे चार लाख छियानवे हजार जो पांच लाख से कम है, मतलब कि उस पर मुझे Tax देना ही नहीं है। क्या बात है मोटा भाई, मतलब मेरा भी Tax बच जाएगा। लेकिन आपको ये सब कैसे पता चला? अरे स्मित ठक्कर को फॉलो कर लो, लाखों रुपए बच जाएंगे।